बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस लेक्चर के अंदर हम देखने वाले हैं feature encoding and feature scaling. ये दो ऐसी चीज़ें हैं जो डेटा pre-processing के अंदर बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होती हैं। हम डेटा प्री प्रोसेस क्यों करते हैं, उसकी मेन रीज़न यही है कि कोई भी डेटा जो है वो बहुत ही कमाल का नहीं होता। जब भी आप डेटा कलेक्ट करते हैं, डेटा में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं, उन प्रॉब्लम्स को हम रिजॉल्व करते हैं। फॉर एग्जांपल वो मिसिंग वैल्यूज़ हों, फॉर एग्जांपल वो आउटलायर्स हों, फॉर एग्जांपल वो डेटा की स्ट्रक्चर डिफरेंट किस्म की हो, कोई इंटीजर का डेटा है बट वो आपको स्ट्रिंग की फॉर्म में मिल रहा है, कोई स्ट्रिंग का डेटा है वो आपको इंटीजर की फॉर्म में मिल रहा है। हो सकता है कि कोमा प्लस माइनस इस डेटा के अंदर होती हैं। लेकिन दो ऐसी चीज़ें हैं जो डेटा के लिए और भी ज़्यादा ज़रूरी होती हैं, ख़ास तौर पे जब आपने Machine Learning के एल्गोरिथम बनाने होते हैं। तो उन दो टेक्निक्स या आप ये कह सकते हैं कि उन दो स्ट्रेटजीज़ जो डेटा को और भी अच्छा बनाती हैं या डिफरेंट Machine Learning के एल्गोरिथम के अंदर जब हम उन्हें प्रोसेस करते हैं तो हम इन चीज़ों का ख्याल रखते हैं, वो आज हम देखने वाले हैं। तो ये तकरीबन दो से तीन लेक्चर होंगे छोटे-छोटे, जिसके अंदर ये आपको दो चीज़ें समझाई जाएंगी, जिसमें feature scaling है एंड then feature encoding है। तो हम राइट इन, जंप इन करते हैं right into our notebook. Let me see if I can share my notebook. Just a minute. Where is OneNote? And here you go. Just a minute, I think something is wrong with the notebook. मैं सिर्फ उसे थोड़ा सा करेक्ट कर लूँ। तो ये आपके सामने मेरी नोटबुक जो है वो शो हो रही होगी। कैमरा मेरा कहाँ गया? Let me find that out. Obviously वो कहीं दूर पड़ा हुआ है। I will check that afterwards. Uh, बेहतर यही है कि मैं आपके साथ कोई दूसरी स्क्रीन जो है वो शेयर कर दूँ। The camera was working fine. Why is this happening? खैर, ये रोज़ाना मेरे साथ ये काम इसका होता रहता है। Just give me one second, मैं इसको थोड़ा सा सेट कर लूँ। मैं अपनी नोटबुक आपके सामने फिर ओपन करता हूँ। Just give me one second, not more than that. और ये मेरे पास पैरेलल की स्किल स्किन है, it's working fine. Okay, that is the problem. Window capture and then I have to go towards, this is working fine.
It will take a minute. Sorry for this interruption, लेकिन I was thinking everything is working fine, but something was not really good. So live session में कभी कभार ऐसा भी हो जाता है, तो थोड़ा सा बर्दाश्त कीजिएगा। I'm hopeful it would be fine for you guys in later stages. And I think now we are good to go. Yes, we are good to go now. Uh, sorry for the interruption. लेकिन यहाँ पे आपको feature scaling and feature encoding के बारे में जो डिटेल है वो चीज़ें समझ आएंगी। होपफुली आपको ये सारी की सारी जो लाइव, uh, स्ट्रीमिंग है वो सही तरीके से नज़र आ रही होगी। Now I will jump right into it. सबसे पहली चीज़ आपको पता है कि जब भी हम डेटा को प्री प्रोसेस करते हैं हमारे सामने काफ़ी चीज़ें होती हैं डेटा को प्री प्रोसेस करने के लिए, और जब भी हम डेटा प्री प्रोसेस करते हैं उसके अंदर हमने काफ़ी चीज़ें देखी हैं जब डेटा को प्री प्रोसेस करते हैं हम, जिसमें ख़ास तौर पे हमारे पास होती हैं सबसे पहली चीज़ कोई भी एनोमली डिटेक्ट करना डेटा में। एनोमली क्या होता है? एनोमली, एनोमली क्या होता है? कोई भी एक ख़राब चीज़, ख़राबियाँ, यानी कि कोई भी मसले मसाइल हमने डिटेक्ट करने होते हैं। तो अक्सर औक़ात जब हम मसले मसाइल को देखते हैं तो डेटा सेट के अंदर काफ़ी ज़्यादा मसले मसाइल हमें हमारे सामने आते हैं, but we can actually deal with that, जिसमें हमारे पास आउटलायर्स होते हैं, जो डेटा ख़राब होता है। दूसरा एक हमारे पास मसला ये होता है कि डेटा की स्ट्रक्चर ख़राब होती है, जो हमने देखा था पिछले ई डी ए के एनालिसिस के अंदर, वो हमने सेट की। फिर हमारे पास कुछ और एनॉमलीज होती हैं। फॉर एग्जांपल आप ये देख सकते हैं कि डेटा जो है उसके अंदर कोई प्लस का साइन है, कोई कॉमा है, या something else is inside there, या डेटा की टाइप जो है वो ठीक नहीं है, ठीक है। तो इस तरीके से हम एनॉमलीज को जो है वो तो रिजॉल्व कर लेते हैं। लेकिन जब एनॉमलीज जो हैं इसके अगली चीज़ जो हमारे पास आती है मिसिंग वैल्यूज़, हम उनको भी रिजॉल्व कर लेते हैं मिसिंग वैल्यूज़ को आफ्टर कंप्यूटेशन या जो भी मैंने मेथड आपको पिछले लेक्चर्स में बताए हैं। इसके अलावा मिसिंग वैल्यूज़ के अलावा हमारे पास जो तीसरा मेन पॉइंट आता है that is related to feature scaling.
जिसके ऊपर हम पहले बात करेंगे feature scaling के ऊपर कि ये क्या होता है और किस तरीके से आप फीचर को स्केल करते हैं। और अगर आप feature scaling के बारे में बात करें तो जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था, कॉलम्स को डिफरेंट नामों से पुकारा जाता है, जिनमें से feature scaling is one of them, ठीक है। तो आप जब कॉलम्स को रखते हैं अपने पास तो आप feature scaling जो है या फीचर जो है कॉलम को बोलते हैं। किस तरीके से बोलते हैं मैं इसको आपको भी बताता हूँ, और ख़ास तौर पे फीचर्स को देखते हुए हम किस तरीके से अपने डेटा को क्लीन करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे feature scaling को बताऊँ तो ये एक हमारे पास डेटा सेट है जिसकी वैल्यू है से फॉर एग्जांपल वाई पे जा रहा है ये टेन मिलियन में, मतलब ज़ीरो मिलियन, ज़ीरो से लेके टेन मिलियन तक जा रहा है, इतना बड़ा इसका यूनिट है। और यहाँ पे जो हमारे पास वैल्यू है वो ज़ीरो से लेके दस तक है सिर्फ, ठीक है। सो हम क्या करते हैं अक्सर औकात ये बहुत स्मॉल यूनिट है और ये बहुत लार्ज यूनिट है, तो हम क्या करते हैं जब स्मॉल और लार्ज यूनिट हमारे पास आ जाता है, हम उन दोनों को एक ऐसे पैमाने पे ले आते हैं कि हम उन दोनों को अच्छे से कंपेयर कर सकें। वो पैमाना क्या होता है, हम डेटा को स्केल पे ले आते हैं। फॉर एग्जांपल ये मेरा स्केल है, अब ज़ाहिर बात है अगर ये दस या बारह इंचज़ का हम लगा लेते हैं इसको, बारह इंचज़ का स्केल है, how is it possible कि बारह इंचज़ के स्केल के ऊपर हम टेन मिलियन इंचज़ या टेन मिलियन मिलीमीटर या समथिंग बिगर यूनिट को हम मेजर कर सकें? तो हमें तो बहुत बड़े बड़े स्केल लेने पड़ेंगे। लेकिन मैथमेटिक्स में या साइंटिफिक data science के अंदर एक टेक्निक होती है जिसे हम feature scaling बोलते हैं। We can utilize that technique and then we can see कि ये डेटा पूरे का पूरा टेन मिलियन वाला हम इसको बारह इंचज़ वाले स्केल के ऊपर ले आएँ या एक फुट के स्केल पे ले आएँ, और ये वाला जो डेटा होगा उसके कंपैरेटिवली वो भी इसी स्केल पे ऊपर हम माप सकते हैं। So in that way if we bring all these things into one scale, इसी को हम feature scaling बोलते हैं, ठीक है। और feature scaling इस वजह से ज़रूरी है क्योंकि हमें जब डिफरेंट डेटा को एक लिमिटेड रेंज के अंदर हम ले आते हैं, then we can actually compare the common जो हमारे पास ग्राउंड्स होते हैं उसकी बेस पे इन्हें कंपेयर कर सकते हैं। इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूँ आपके पास, अगर हमारे पास एक टीम है क्रिकेट की जो बहुत अच्छा खेलती है, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एक टीम लिखता हूँ क्रिकेट की जो एक बहुत अच्छा खेलती है, ठीक है, और दूसरी टीम है क्रिकेट की जो उससे ज़रा कम अच्छा खेलती है। तो टीम ए है हमारे पास, मैं नाम नहीं देता, टीम बी है। तो टीम ए और बी को अगर हम इन दोनों में कंपैरिजन करना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, इनको एक कॉमन ग्राउंड में ले आएंगे जहां पे कंडीशन भी सेम हो और सब कुछ बेहतर हो। से फॉर एग्जांपल हमारे पास जो टीम ए है वो बहुत अच्छा खेलती है, लेकिन उसने मैच खेले हैं सिर्फ हल्की टीमों के साथ जो बिल्कुल कम अच्छा खेलती हैं। तो ज़ाहिर बात है अगर बहुत ही नई टीम होगी, से फॉर एग्जांपल नीदरलैंड की टीम है या कोई और टीम है वर्ल्ड कप के अंदर, तो अगर वो बहुत हल्का खेलती है यानी कि नई नई न्यू न्यूली बॉर्न टीम है, तो अगर उसके साथ उसने कोई चार सौ सात स्कोर मारा है, फिर जो दूसरी टीम है उसके साथ कोई तीन सौ सात मारा है, अगली टीम है जिसके लिए उसने तीन सौ निन्यानवे मारा है। So we can not compare the performance of this team A with B until we bring them into common ground. तो ये जो कॉमन ग्राउंड है ये सिंपली वही चीज़ है कि आप जो बड़ी एक क्वांटिटी है उसको भी और एक जो छोटी क्वांटिटी है इन दोनों को एक स्केल पे माप सकें, ठीक है, कि इन दोनों में फ़र्क कितना है। And that's called feature scaling. Common ground के ऊपर आप अगर दो चीज़ों को माप सकें तो इसकी डेफिनेशन जो है मैं आपके सामने रखता हूँ, which would be easier for you to understand, कि feature scaling, feature scaling is the method to limit the range of variables. हमने लिमिट कर दिया रेंज को कि जीरो से लेके बारह तक ही जाए, इससे ज़्यादा ना जाए, so that they can be compared on common ground. Simple, ठीक है। अब why feature scaling is important क्यों होती है? अक्सर औकात हमारे पास, अगर मैं यहाँ पे आपको why feature scaling is important इसके बारे में बताऊं तो बेसिकली ये एल्गोरिथम जो भी हम बनाते हैं उनको कन्वर्ज फास्टर करती है, यानी कि उस एल्गोरिथम को based on the data training जल्दी हो जाती है। एल्गोरिथम क्या होते हैं? कोई भी एक इक्वेशन, कोई भी एक Machine Learning का मॉडल, कुछ भी, ठीक है। जैसे हम मॉडल परफॉर्मेंस की, अ, जो बात करें तो मॉडल बहुत अच्छे से परफॉर्म करता है, स्पेशली मॉडल्स जो लीनियर रिग्रेशन वगैरह के होते हैं जो हम आगे पढ़ने वाले हैं, एंड then बाकी मॉडल्स भी। कहने का मतलब ये है कि डेटा pre-processing एक ऐसा टूल होता है जो डेटा को तैयार करता है, जो डेटा को इस काबिल बनाता है कि उस पर Machine Learning हो सके। इसी को हम डेटा pre-processing कहते हैं। और E D A is the part of this thing, data wrangling भी इसी के अंदर आती है जो हमने काम किया है, और उसी का एक पार्ट है जिसे हम feature scaling बोलते हैं, ठीक है। अब फीचर्स क्या होते हैं इनके बारे में बात कर लेते हैं। फीचर्स, ठीक है, फीचर्स क्या होते हैं? वो बेसिकली आपके वो कॉलम्स होते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे तीन कॉलम्स ड्रा करता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ चौथा कॉलम, ठीक है। ये चार के चार एक ही डेटा सेट के कॉलम है। So D F is equal to these three columns and one this column, ठीक है। लेकिन इन त-, इन चारों में क्या फ़र्क है? ये है ए, ये बी है, ये सी है और ये डी है। ए, बी और सी, अगर इन दोनों, इन तीनों के इफेक्ट से डी को हम प्रिडिक्ट करें तो ए, बी और सी को हम फीचर्स बोलते हैं। हैं ये कॉलम ही, लेकिन इन्हें फीचर बोला जाता है Machine Learning की जुबान में, ठीक है। और ये जो डी है इन तीनों पे डिपेंड कर रहा है, यानी कि ये है डिपेंड कर रहा है उन कॉलम्स के ऊपर, ठीक है। तो इसको हम लेबल्स बोलते हैं अक्सर औकात, ठीक है। तो हमारे पास इन कॉलम्स को फीचर्स बोला जाता है, इनको लेबल्स बोला जाता है इन Machine Learning लैंग्वेज। लेकिन ऑन द अदर साइड अगर हम इनको डिनोट करना चाहें, इसको हम एक्स कैपिटल से डिनोट करते हैं, इसको स्मॉल वाई से डिनोट करते हैं, यानी कि X capital is equal to features और इसके अंदर एक कॉलम भी हो सकता है, दो भी हो सकते हैं, ग्रेटर देन टू भी हो सकते हैं, ठीक है। और हमारे पास जो वाई होता है वो यूजुअली एक ही कॉलम होता है जो डिपेंड करता है बाकियों पे। इनको, इसको बोलते हैं लेबल्स। है ये भी कॉलम ही, लेकिन ये इन तीनों से मिलके बनता है, यानी कि इन तीनों पे डिपेंड कर रहा है, तो इसको हम बेसिकली डिपेंडेंट बोलते हैं। और ये जो है ये इंडिपेंडेंट है, यानी कि ये तीनों के तीनों आपस में इनका लिंक कोई नहीं है, बट ये मिला के एक अगला कॉलम बनाते हैं। डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट की बात हो रही है। इसकी मिसाल मैं आपको बहुत आसानी के साथ देने लगा हूँ, यहाँ पे गौर कीजिएगा। हमारे पास एक इस तरीके से डेटा सेट है जिसमें दो कॉलम्स हैं। मैं यहाँ पे लिखता हूँ दो कॉलम्स, एक ये वाला कॉलम है और एक ये है। एक कॉलम के अंदर हमारे पास है खाना कितना खाया, ठीक है, और दूसरा कॉलम है वेट का। अब अगर आप किसी बंदे का खाना मेजर कर रहे हैं, से फॉर एग्जांपल उसने, अ, 600 ग्राम खाना खाया, 800 ग्राम खाया, 900 ग्राम खाया, तो उसका वेट कितना हो गया। फॉर एग्जांपल वो पहले 70 किलो था, 71 हो गया और यहाँ पे 72 किलो हो गया। और ये मैं बात कर रहा हूँ हर माह खाना खाने की, रोजाना रेगुलर बेस पे, I am just saying that. तो एक्स यानी कि फूड जो है इसके ऊपर अगर आपका वाई यानी कि वेट डिपेंड कर रहा है, so this food is called feature, और ये हो गया हमारे पास लेबल। लेकिन अगर हम इनको ड्रॉ करें तो एक्स एक्सिस पे हम रखेंगे फूड को और वाई एक्सिस पे रखेंगे लेबल को। अब इनको ड्रॉ करते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहां पे मेरे पास है 0, 100, 200, 300, 400, 500, 600, ठीक है, और ये आगे आगे जाता रहेगा। तो अगर मैं यहां पे ड्रा करूं तो हमारे पास 600 के साथ 70 आ रहा है, तो मैं यहां पे 10 से लेके ये 70 तक बना लेता हूं, ठीक है। अगर मैं यहां पे 600 को ड्रॉ करूं, फॉर एग्जांपल अगर मैं अपना स्केल बड़ा भी कर लेता हूं तो यहां पे 600 आ रहा है, 600 के साथ 70 यहां पे आएगा, फिर हमारे पास 800 के साथ यानी कि 800 यहां पे आ जाएगा और उसके पास फिर 72 आएगा, समथिंग लाइक दिस, फिर आ-, 71 आएगा, फिर आएगा 72। सो हमारे पास ये इस तरीके से 600, 800 और 900 हमारे पास इस तरीके से 3 पॉइंट आ जाते हैं। लेकिन आप गौर करें कि फूड का जो यूनिट है वो बड़े वाला है और यहाँ पे हमारे पास डबल एंट्रीज हैं, यानी कि 70, 71, 72 दो हिस्सों का है और यहाँ पे हमारे पास है 3 हिस्सों का। और अक्सर औकात अगर ये ज़्यादा भी हो जाए, यानी कि 6000 या 60,000 समथिंग लाइक दैट कोई यूनिट में चला जाए और यहाँ पे हो 7, 7.1, 7.2, तब भी वही सीन है। तो हम क्या करते हैं, बड़े यूनिट को छोटे में कन्वर्ट कर देते हैं, यानी कि ये वाला जो एक्स एक्सिस है जो हमारा फीचर है इसको छोटे स्केल पे ले आते हैं और वाई को भी छोटे स्केल पे अगर हमने लाना हो तो ले आते हैं। तो क्या होता है, मतलब बजाय इसके कि जो पा-, हमारे पास डेटा 100 की जुबान के अंदर था, अब वो हमारे पास 1 2 3 4 5 6 7 8, वो हमारे पास 1 2 3 4 5 6 7 8 की ज़ुबान में आ गया, ठीक है। या इससे भी कम अगर हम यूनिट को ले जाएं, हमारे पास टेक्निक्स होती हैं, वो क्या करता है 0.1, 0.2 और उसको बहुत छोटे यूनिट में ले जाता है कि टोटल 1 हो, ठीक है। और मतलब ये कि अगर सबसे छोटा यूनिट है वो माइनस वन हो जाएगा, मिडल वाला 0, फिर प्लस वन, तो हमारी रेंज माइनस वन से 1 तक चली जाती है, यानी कि ये जितना डेटा है वो माइनस वन से 1 तक चला जाए। तो एट दी एंड हम फीचर को स्केल कर लेते हैं सिमिलरली इन दैट वे। मिसाल के तौर पे अब feature scaling को अगर हम डिफाइन करें तो ये बेसिकली क्या करता है, बड़े यूनिट्स को, मैं यहाँ पे लिटरल लिख देता हूँ, बड़े यूनिट्स को या क्वांटिटीज़ को छोटे यूनिट, छोटे कंपेरेबल यूनिट्स में ले आना, कंपेरेबल क्वांटिटीज़ या यूनिट्स में ले आना, क्वांटिटीज़ में लाना, ये हमारा feature scaling होती है, ठीक है। तो feature scaling क्या हुई, बड़े यूनिट्स को छोटे यूनिट्स के अंदर ले आना। अब ज़ाहिर बात है इसके कई मेथड भी हैं जो हमें feature scaling के लिए, अ, बहुत आसान लगते हैं और अक्सर औकात लोग जो हैं feature scaling के लिए उन मेथड्स को यूज़ करते हैं। सबसे पहला मेथड है min max scaling, min max scaling, और दूसरा हमारे पास मेथड होता है स्टैंडर्ड स्केलिंग, ठीक है। हमारे पास मिन मैक्स स्केलिंग होता है, इसके बाद स्टैंडर्ड स्केलिंग होता है जिसको हम जी स्कोर नॉर्मलाइजेशन भी बोलते हैं। अच्छा, अगर आप चेक करें तो स्केलिंग को बेसिकली हम नॉर्मलाइजेशन के मेथड भी बोलते हैं। feature scaling यानी कि फीचर को नॉर्मलाइज करना। नॉर्मलाइज क्या होता है, एक स्मॉल स्केल पे ले आना। तो अगर आप feature scaling का लफ्ज़ सुने और नॉर्मलाइज साथ में आ जाए तो सेम वही चीज़ होती है कि डेटा को नॉर्मलाइज करना यानी कि इस्तेमाल में ले आना। तीसरा हमारे पास होता है रोबस्ट स्केलिंग, और चौथा मेथड हमारे पास होता है आपका लॉगरिथमिक स्केलिंग भी होता है, and there are many other methods as well, लेकिन ज़्यादातर यूज़ होता है मिन मैक्स स्केलिंग सॉरी या स्टैंडर्ड स्केलिंग, जिसे हम री, जी, अ, जो जी स्कोर की स्केलिंग बोलते हैं। और जब आप डेटा प्री प्रोसेस कर रहे होते हैं और आप स्केलिंग के ऊपर काम कर रहे होते हैं, that time you should know कि स्केलिंग जो है वो क्यों ज़रूरी है और हमारे किस काम आती है। अब ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, काफ़ी लाइब्रेरीज़ को यूज़ करके अपनी जो स्केलिंग है उसे परफॉर्म करते हैं, जिसमें एक मशहूर ज़माना लाइब्रेरी है जो Machine Learning के लिए भी हम यूज़ करेंगे, और उस लाइब्रेरी का नाम है साइकिट लर्न। साइकिट लर्न ये वो वाली लाइब्रेरी है जो स्केलिंग के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। साइकिट लर्न या एस के डैश, ये डैश है लर्न, ये दो मतलब एक लाइब्रेरी जो है ये स्केलिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़ होती है और यही जो लाइब्रेरी है ये आपका डेटा प्री प्रोसेस करने के लिए भी यूज़ होती है और इनकोडिंग वगैरह के लिए भी, जो हम इंशाल्लाह आने वाले लेक्चर्स में देखने वाले हैं। अब देखते हैं कि हमारे पास जो बेसिकली स्केलिंग है, feature scaling, min max scaling, वो किस तरीके से होती है, उसकी इक्वेशन देखते हैं। सबसे पहले मैं बारी बारी आपको सारी की सारी सारी स्केलिंग बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको ले जाता हूँ मिन मैक्स स्केलिंग पे और उसकी इक्वेशन देखते हैं। मिन मैक्स स्केलिंग की जो इक्वेशन है नंबर वन पे वो बहुत आसान है। फॉर एग्जांपल एक्स का जो प्राइम है या डैश हम कह लेते हैं, एक्स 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 डैश इसको बोल देते हैं, प्राइम बोल देते हैं, ये बेसिकली वो वाली वैल्यू है जो हमारे पास ओरिजिनल वैल्यू है, ठीक है। Sorry, not this one, this is not the original value, this is our scaled value. और हमने क्या करना है, जो ओरिजिनल वैल्यू है ना उसको हमने माइनस करना है मिनिमम वैल्यू ऑफ एक्स के साथ और उसको डिवाइड कर देना है हमने maximum value of x minus minimum value of x. For example ये हमारे पास एक कॉलम है, यहाँ पे हम अब स्केल्ड वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो ये वाली है हमारी एक्स प्राइम, या इसको एक्स डैश बोल देते हैं, मैं प्राइम बोलता हूँ इसको बाय द वे। इसको हम बोलते हैं स्केल्ड वैल्यू जो बाद में आएगी, और एक्स जो सिंपल है वो हमारा है ओरिजिनल वैल्यू। अब हमने क्या करना है, इसको किस तरीके से कैलकुलेट किया जाता है, और ये हमने खुद नहीं करना होता, ये बेसिकली हम एल्गोरिथम्स में देखते हैं एंड Machine Learning एल्गोरिथम या आपकी पांडास की लाइब्रेरीज या दूसरी लाइब्रेरीज ऑटोमेटिकली कर देती हैं, वो जस्ट नीड टू सी कि ये किस तरीके से होता है। ये है हमारे पास एक्स, यानी कि कोई भी एक वेरिएबल, ठीक है, और यहाँ पे है इसकी ओरिजिनल वैल्यू जो है हमारे पास तीन हज़ार, ठीक है, और नीचे बाकी वैल्यूज आ रही हैं। मैं यहाँ पे लिखता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ दो हज़ार, पाँच हज़ार, सात हज़ार और एक हज़ार, ठीक है। अब ये हमारे पास कुछ वैल्यूज़ हैं, हमारी ओरिजिनल जो वैल्यू है वो है तीन हज़ार। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे x prime is equal to, हम यहाँ पे थ्री थाउजेंड लिखते हैं, ठीक है, जो हमारी वो वाली वैल्यू है ओरिजिनल। फिर मिनिमम ऑफ एक्स क्या है हमारे पास, जो मिनिमम वैल्यू है इसके अंदर वो है हमारे पास थाउजेंड, तो यहाँ पे आ जाएगा थाउजेंड डिवाइडेड बाय हमारे पास मैक्सिमम ऑफ एक्स क्या है, वो है seven thousand minus minimum of x again जो है थाउजेंड। इसको अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो हमारे पास जो हमारी स्केल्ड वैल्यू है वो आ जाएगी, यानी कि अगर मैं यहाँ पे लिखूं एक्स बार, तो यहाँ पे हमारी स्केल्ड वैल्यू आ जाएगी। सो लेट्स कैलकुलेट दिस। जो आपके सामने फार्मूला है मैं इसको यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर कर देता हूँ ताकि आपको नज़र आए, यहाँ पे आपको नज़र आएगा। सो 3000 माइनस 1000 डिवाइडेड बाय 7000 माइनस 1000, तो अगर आप इसको कैलकुलेट करेंगे आपके पास वैल्यू आ जाएगी। So let's calculate this one, 3000 minus 1000, obviously आपको भी पता है कि ये 2000 के करीब है, और नीचे 7000 से हमने निकालना है 1000। सो हमारे पास आता है 2000 डिवाइडेड बाय 6000, तो ये मेरे पास जो वैल्यू आ जाती है वो तकरीबन 0.33 आती है, ठीक है। तो आप देखें कि हमने 0.33 के अंदर ये वैल्यू जो है इसे स्टोर कर दिया, यानी कि 2000 डिवाइडेड बाय 6000। तो ये हमारे पास मिनिमम और मैक्सिमम की स्केलिंग इसे बोलते हैं, और ये इस तरीके से हमारे पास चलती है, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पे 1000 रखेंगे तो हमारे पास डिफरेंट किस्म की वैल्यू आएगी, and then so on and so forth, हमारे पास आगे से आगे जो वैल्यूज़ हैं वो चेंज होती जाएंगी, ठीक है। So this is how you can actually work with this. समझ आ गई बात की? और अगर हम 1000 की वैल्यू देखें तो ये हमारे पास 0 आएगी, ठीक है। सो इस तरीके से बाकी वैल्यूज़ भी हमारे पास आ जाएंगे, and then we can have an idea कि हमारे पास टोटल वैल्यूज़ किस तरीके से कैलकुलेट होती हैं, और ये पूरा पूरा स्केल्ड कॉलम हमारे पास कुछ इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे अब इनकी वैल्यू पुट करता जाता हूँ। अगर 3000 थी तो मेरे पास आई थी 0.33। अब मैं क्या करता हूँ, 2000 माइनस 1000 ये हो जाता है 1000 डिवाइडेड बाय 6000, तो ये मेरे पास 0.16 आ जाती है इसकी। अगर मैं यहाँ पे 0.16 लिखूँ और 5000 की आएगी मेरे पास, I am just calculating on the calculator, तो मेरे पास ये आएगी फॉर एग्जांपल 4000 डिवाइडेड बाय 6000, 0.66, 7000 की मेरे पास कितनी आएगी आपको अंदाज़ा होना चाहिए, 6000 डिवाइडेड बाय 6000, तो वो मेरे पास जो मैक्सिमम वैल्यू है वो आ जाएगी 1। और अगर आप अब गौर करें, हमने जब मिन मैक्स स्केलिंग की है तो हमारे पास क्या हुआ है, जितना सारा डेटा था ना वो 0 से 1 की रेंज में चला गया, यानी कि ये हमारी थी मिनिमम वैल्यू और ये हमारी थी मैक्सिमम वैल्यू। इन दोनों की वैल्यूज़ देखें तो ज़ीरो और वन है, इसका मतलब है हमारा सारा डेटा ज़ीरो से वन की रेंज में शिफ्ट हो गया जो थाउजेंड्स में था। इसलिए बड़े डेटा को छोटे डेटा में जब हम कन्वर्ट करते हैं बेस्ड ऑन सम कैलकुलेशन, जो हमारे पास ये वाला, अ, मिन मैक्स स्केलिंग की बेस पे हम करते हैं, तो हमारे पास कुछ इस तरीके से ये शिफ्ट हो जाता है। ठीक है, यहाँ तक समझ आ गई आपको कि किस तरीके से मिन मैक्स स्केलिंग जो है हमारे पास काम करती है। बहुत आसान है, हमने डेटा को बड़े से छोटे यूनिट में कन्वर्ट किया और ये ज़ीरो से वन के दरमियान शिफ्ट हो गया। ठीक है, अगर आप, अगर आप गौर करें मिनिमम वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी और मैक्सिमम हमारे पास वन हो जाएगी यूजिंग दिस इक्वेशन। ठीक है, और आप इस तरीके से इक्वेशन को यूज़ करके आगे इस्तेमाल में लेके आ सकते हैं। अब ये एक्सेल में भी आप कर सकते हैं अगर आपको इक्वेशन याद रहे, और आप यही काम python के अंदर भी कर सकते हैं। तो this was min max scaling, hopefully आपको इसकी समझ आ गई होगी। वेरी इजी टू अंडरस्टैंड, और, अ, इस तरीके से हम इसको देख लेते हैं। एंड then हमारे पास जो अगली चीज़ है that is called standard scaling. Standard scaling क्या होती है उसके बारे में हम देखते हैं। तो यहाँ पे मैं दूसरा जो हमारे पास है वो है स्टैंडर्ड स्केलिंग। ये बहुत ज़्यादा लोग यूज़ करते हैं, लेकिन लोगों को थोड़ा सा एक्स्ट्रा बताना ज़रूरी होता है कि ये हम क्यों यूज़ करते हैं। इसको हम स्टैंडर्ड स्केलिंग को जी स्कोर नॉर्मलाइजेशन भी बोलते हैं, जो मैंने पहले बताया, नॉर्मलाइजेशन। अब ये क्या होता है, ये बेसिकली वही चीज़ है। हम यहाँ पे इक्वेशन लिखते हैं पहले इसकी, फिर इस पे बात करते हैं। तो वही x prime is equal to x minus mu over sigma, ठीक है, इस तरीके से। अब ये आप वैल्यूज जो भी हैं मेरे पास, ये इसको छोड़ें, मैं अभी आपको बताता हूँ क्या क्या है ये। ये x जो है हमारे पास ओरिजिनल वैल्यू है, ये आपको पता है, माइनस जो हमारे पास म्यू मैंने लिखा है ना यहाँ पे, ये, ये मीन ऑफ द फीचर है, यानी कि मीन ऑफ एक्स, ठीक है, not more than that, divided by, क्योंकि हम जी स्कोर मेथड देख रहे हैं तो आपको पता है कि जब हम जी स्कोर देख रहे थे तो हम जी स्कोर कुछ इस तरीके से करते थे। अगर आप गौर करें, ये हमारे पास जी ज़ीरो था, फिर वन था, फिर टू था, तो हम इस तरीके से डिवाइड करते थे डिफरेंट जी स्कोर्स को लाइक दिस। तो zero minus one, one minus two, two, फिर हम तीसरा करते थे जब हम देख रहे थे आउटलायर्स को, माइनस थ्री और थ्री। तो ये वही चीज़ है, ये हमारे पास जो है ये है हमारी standard deviation of the feature, यानी कि S T D of X, simple. तो आप अगर इसको कैलकुलेट करेंगे based on X minus mean of X divided by standard deviation of X, then it would actually give you a data set जो आपके पास जी स्कोर मेथड या स्टैंडर्ड स्केलिंग के थ्रू आएगा। और आपकी छोटी सी असाइनमेंट ये है, आपने चेक करना है जी स्कोर मेथड को अप्लाई करके ऑन दिस थिंग, एक्स वाले कॉलम पे कोई भी अपनी तरफ से बना ले, और आपने बताना ये है कि रेंज क्या होती है, रेंज ऑफ स्टैंडर्ड स्केलर क्या है, स्टैंडर्ड स्केलिंग कितनी होगी।
ठीक है। और अगर आप गौर करें ना डेटा सेट पे, तो यहाँ पे अगर आप गौर करें ये रेंज यहाँ से जाके यहाँ पर आ रही है, तो आपको यहीं से पता चल जाएगा कि रेंज कितनी होती है स्टैंडर्ड स्केलर की। ठीक है, आप में से कितने लोगों को पता है कि स्टैंडर्ड स्केलर की रेंज कितनी होती है? मैंने अभी आपको यहीं पे बता दिया है एग्जाम्पल के साथ, और आपको शायद समझ आ गई होगी कि स्केल, जब हम स्टैंडर्ड स्केलिंग करते हैं तो उसकी रेंज कितनी होती है हमारे पास। और यूजुअली लोगों को ये पता होता है, जो एक्सपीरियंस लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं, कि स्टैंडर्ड स्केल जो है हमारे पास नेगेटिव में जा सकता है। ऑब्वियसली वही चीज़ मैं बात कर रहा हूँ, और ये पॉइंट आज आपको मैंने समझाना है कि जब नेगेटिव में जाता है तो उसकी वैल्यू कितनी हो सकती है। तो अगर हम जी स्कोर मेथड की बात करें ना, तो यूजुअली क्या होता है हमारे पास, हमारे पास जो रेंज होगी वो होगी माइनस थ्री से थ्री तक, यानी कि हमारे पास नेगेटिव वैल्यूज़ भी होंगी, पॉजिटिव वैल्यूज़ भी होंगी। और यूजुअली जो डेटा होता है वो हमारा 68% के करीब z की वैल्यू जहाँ पे माइनस वन से वन तक है इसके अंदर आता है। ठीक है, और जो हमारा डेटा तकरीबन 95% of the whole data comes under minus two से टू तक के अंदर z की वैल्यू। अगर हम 99.7% डेटा की बात करें तो ये हमारे पास आता है माइनस थ्री से थ्री के दरमियान। तो यूजुअली हमारा सारे का सारा डेटा इस रेंज के अंदर जब शिफ्ट हो जाता है तो ये हमारा स्टैंडर्ड स्केलर का मेथड होता है। यानी कि standard scaler can give us a value of x scaled in negative numbers, negative numbers. हालांकि मिन मैक्स स्केलर जो है वो जीरो से वन है, इस वजह से वो हमें नेगेटिव नंबर्स नहीं देता। सो that shows अगर आपका machine learning algorithm negative number को डील नहीं कर सकता, then you don't use standard scaler method for normalization. तो आप ये यूज नहीं करेंगे because it gives you negative values. और बहुत ज़्यादा Machine Learning के एल्गोरिथम है जो नेगेटिव वैल्यूज से चिढ़ते हैं and they don't actually work on negative values. So उस वक्त आपने मिन मैक्स स्केलिंग के ऊपर काम करना, ठीक है। मिन मैक्स स्केलिंग का पता चल गया किस तरीके से होती है, राइट। अब एक और मेथड हमारे पास होता है जिसको हम रोबस्ट स्केलिंग भी बोलते हैं। रोबस्ट स्केलिंग क्या होती है इसके बारे में हम पढ़ते हैं, बड़ी जल्दी जल्दी मैं आपको बताऊंगा क्योंकि अब आपको समझ आने लगी है स्केलिंग क्या होती है। सो मैं यहाँ पे लिखता हूँ रोबस्ट स्केलिंग, और ये रोबस्ट स्केलिंग आपके सामने बड़ी आसानी के साथ हो जाएगी। X bar is equal to, हम यहाँ पे x minus median of x, ऊपर हमने मीन लेके नीचे हमने स्टैंडर्ड डेविएशन लिखी थी, अब median divided by I Q R of x, ये ऐसे करेंगे तो ये हमारे पास रोबस्ट स्केलिंग है।
समझ आई? ये है हमारे पास रोबस्ट स्केलिंग, और रोबस्ट स्केलिंग जो है ये बेसिकली आपको 25 और 75% परसेंटाइल के अंदर जो वैल्यूज़ हैं वो बताती है। और यूजुअली रोबस्ट स्केलिंग जो है वो ज़्यादा हेल्पफुल होती है as compare to Z scaling या हमारे पास जो मीन मैक्स स्केलिंग होती है। ऑब्वियसली आपकी जो रोबस्ट स्केलिंग है ये आपको नेगेटिव वैल्यूज़ भी दे सकती है if you think about I Q R, लेकिन we will see when we will actually convert the values into robust scaling. तो हमारे पास आई क्यू आर आपको पता है इंटर क्वार्टाइल रेंज है, जो मैंने पिछले लेक्चर्स में बताया। Median is the centre of data, कि यहाँ पे भी उतना ही डेटा, यहाँ पे भी उतना है, centre of that data is called median. ये वही है मीडियन जो आप जब बॉक्स प्लॉट बनाते हैं उसके सेंटर में जो लाइन लगी आती है, ठीक है, this is called median, this one. So आपने क्या करना है, ये मीडियन उसका देखना है क्या वैल्यू है, divided by I Q R कर देना है ऑफ एक्स, तो आपके पास स्केल्ड वैल्यूज आ जाएंगी, ठीक है। और इसकी रेंज क्या होती है, then you can have an idea. So ये हमारे पास तीन मेथड थे। चौथा मेथड हमारे पास होता है लॉगरिथमिक। लॉगरिथम ले लेते हैं आप। आपने बेसिकली सिंपली लॉग ले लेना है या लॉग टेन ले लेना है, ठीक है, ऑफ द वैल्यूज। एक्स का लॉग टेन ले लेंगे तो जाहिर बात है वो सारे का सारा आपके पास लॉगरिथमिक नॉर्मलाइजेशन हो जाएगी, यानी कि वो बहुत ही कम छोटे यूनिट्स के अंदर आ जाएंगी। And then you can actually say कि ये हमने डेटा को नॉर्मलाइज कर दिया यूजिंग लॉग, जो हमने कल किया था अपनी प्लॉटली की लाइब्रेरी को यूज़ करते हुए। अगर आपको याद हो, log x is equal to true करके, ये आपको मैं आज दिखाता भी हूँ। तो ये हमने बेसिकली डेटा को नॉर्मलाइज किया था when we were working on big data set, और हम जब डेटा को वहाँ पे शो कर रहे थे खासतौर पे गैप माइंडर के ऊपर। So these were few, uh, few things जिनकी बेस पे आप जो डेटा है उनको, uh, स्केल कर सकते हैं, और स्केल करने के साथ साथ आप डेटा को बाद में देख भी सकते हैं। अब आपको इसकी कोडिंग मैं दिखाता हूँ इन अ सेकेंड, और फिर हम इस पे बात करें कि ये किस तरीके से हमारे पास काम करता है, ख़ास तौर पे जो, अ, हमारा डेटा सेट है उसको ये किस तरीके से अपने माइंड में रख के हम चल सकते हैं। Just give me one second, मैं स्क्रीन जो है आपके सामने ले आऊँ, and then we will be working on this thing जिसको हम बोलते हैं स्टैंडर्ड स्केलिंग या दूसरी स्केलिंग, और हम स्केलिंग के ऊपर फिर काम करने वाले हैं। ओके, मैं यहाँ से विंडो शेयर करता हूँ आपके साथ। Uh, that's, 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 that's this one, that's exactly right. तो ये आपके सामने विंडो आ गई है। अब इसके अंदर हम प्लॉटली के प्लॉट को हम छोड़ देंगे। अब हमने एक और काम करना है, और यहाँ पे मैं ज़ीरो थ्री करके एक नया फोल्डर बनाता हूँ स्केलिंग का, ठीक है, scaling dot I P Y N B, ये स्केलिंग लिखता हूँ, और स्केलिंग के अंदर नहीं dot I P Y N B मैंने इसे क्यों किया, I can also say feature scaling, feature scaling, और इसके अंदर मैं बनाता हूँ zero one scaling dot I P Y N B, और इसको मैं feature scaling ही बोल देता हूँ या data scaling, feature scaling. Okay, तो ये आपके पास इस तरीके से, अ, जो नोटबुक है वो आ जाएगी, जो आपको मैं इंशाल्लाह अपलोड भी कर दूंगा। And then I can show you few examples के किस तरीके से आप जो है वो स्केलिंग कर सकते हैं। और यहाँ पे सबसे पहले आपने क्या करना है, अपना python ई डी ए वाला जो फोल्डर है उसे ओपन कर लेना है और हमने स्टार्ट कर देनी है मिन मैक्स स्केलिंग से ऑनवर्ड्स अपना, अ, जो काम है उसे। लेकिन उससे भी पहले सबसे पहले हमने क्या काम करना है, यहाँ पे pip install scikit dash learn, ये लाइब्रेरी इंस्टॉल करनी होती है हमने। मैं इसको कंट्रोल एंटर करता हूँ और usually it takes a little bit of time, क्योंकि ज़ाहिर बात है ये लाइब्रेरी जो है ये Machine Learning की लाइब्रेरी है and sometimes it work, sometimes it doesn't work, so we need to be very careful whenever we are using this library. Just a minute, ये हमने साइकिट लर्न जो है इसे इंस्टॉल कर लिया, आपने इसे इंस्टॉल करना है और मैं अभी आपको feature scaling जो है ये करके दिखाता हूँ, फिर आपको समझ आनी है। ठीक है, feature scaling मतलब कॉलम को स्केल करना, कॉलम को स्केल करना, राइट। यहाँ पे थोड़ा सा मसला चल रहा है मेरे पास। ओके जी, तो अब मैं आपको दिखाता हूँ, ये मैंने इंस्टॉल पहले से कर ली है, मैं इस वजह से इसकी क्लियर आउटपुट कर लेता हूँ, यानी कि क्लियर सेल आउटपुट इसको कर लिया। अब हमने आगे क्या काम करना है, मैं आपको सिंपली डायरेक्ट कोड दिखाऊंगा। सबसे पहले हम आते हैं मिन मैक्स स्केलिंग की तरफ। Number one is min max scaling, ठीक है। अब यहाँ पे हमने ये कोड पेस्ट किया, मैं आपको अभी बताता हूँ ये कोड क्या करता है। ये बेसिकली हमने दो लाइब्रेरीज को इंपोर्ट करना है, import pandas as P D, और दूसरी हमने की है फ्रॉम एस के लर्न, जो भी हमने इंस्टॉल किया हमने उसके pre-processing से इंपोर्ट करना है मिन मैक्स स्केलर, ठीक है। तो ये ऑटोमेटिकली वहाँ पे पड़ा हुआ है, एक फंक्शन तैयार है, हमने सिर्फ यूज़ करना है। मैं सैम्पल डेटा कोई भी बना लेता हूँ, फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो मैंने डेटा बनाया है that is, uh, this one, values is equal to ten twenty thirty forty fifty. एम ही मैंने दस बीस तीस चालीस पचास का एक डेटा बना लिया और इसको एक डेटा फ्रेम में रख लिया, और यहाँ पे मैं print D F dot head कर लेता हूँ ताकि ये मेरे पास इस तरीके से डेटा जो है वो प्रिंट हो जाए। मैं इसको कट करता हूँ यहाँ से, Let's see, क्योंकि फर्स्ट टाइम जब हम रन करते हैं टेक्स टाइम। तो ये मेरे पास जी डेटा सेट है। अगर मैं प्रिंट ना भी लिखूं तो ये मेरे पास इस तरीके से काम करेगा। ये मैंने सिंपल डेटा सेट बनाया, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एम आई नंबर्स, ठीक है। तो आपको पता चल जाएगा कि एम आई, एम आई नंबर्स, ठीक है। तो मैं उसका नाम भी एम आई नंबर्स दे देता हूँ ताकि आपके दिमाग में रहे कि ये हमने खुद ही बनाया, ठीक है। उसके अंदर वैल्यूज़ लिख के उसको पांडास डेटा फ्रेम के अंदर कन्वर्ट कर दिया। Now what we can do, we can scale them, scale the data using min max scaler. तो हम मिन मैक्स स्केलर को यूज़ कैसे करेंगे, मैंने आपको इसका पूरी डेफिनेशन बता दी। हमने सबसे पहले एक स्केलर ऑब्जेक्ट बनाना है जो मिन मैक्स स्केलर के फंक्शन को लाएगा। वो कहाँ से आया, वो ये इस लाइब्रेरी से हमने इंपोर्ट कर लिया। जैसे हमारे पास ये इंपोर्ट करके आ गया, हमने यहाँ पे रख लिया। अब हमने क्या करना है, हमने इसी को स्केल डेटा बना देना, यानी कि ये जो हमारा डेटा है इसी के अंदर हम डाल सकते हैं। यानी कि डेटा फ्रेम के अंदर मैं नया बनाऊंगा एक कॉलम जिसका नाम रखूंगा एम आई नंबर्स स्केल्ड, और मैं करूंगा स्केल्ड स्केलर, यानी कि ये वाला डॉट फिट ट्रांसफॉर्म, यानी कि स्केलर को इस पे फिट करो जो डेटा है हमारा ये वाला, और इसको ट्रांसफॉर्म कर दो from this data to this data, और उसको रीशेप करके हमारे सामने दे दो। और जैसे हम इसको लिखते हैं इसके बाद हम इसको प्रिंट भी कर सकते हैं और हमारे पास इस तरीके से डेटा आ जाएगा। अगर आप गौर करें ये 10, 20, 30, 40, 50 था, ये 0 से 1 तक हो गया, सिंपल। तो इस कोड को मैं सिंपली यहाँ पे सेव कर देता हूँ। ये कोड आपके पास होगा, आपने फिट ट्रांसफॉर्म करना है और इसको वैल्यूज़ इसकी जो हैं एम आई नंबर्स की उनके ऊपर ये ट्रांसफॉर्म करके लगाना है और उसको रीशेप कर देना है, ठीक है। आप सेपरेट भी बना सकते हैं डेटा सेट, बट मैंने वो नहीं किया, मैंने सिंपली इसी डेटा सेट के ऊपर स्केल्ड वैल्यूज़ जो हैं वो ऐड कर दी हैं, ठीक है। और अगर आप चाहें जो ये वैल्यूज़ वाला कॉलम अगर आप निकाल भी देते हैं, देन आई थिंक, uh, ये still it, it still should work. Let me see ये क्यों नहीं काम कर रहा। uh, यहाँ पे हम बिल्कुल यहाँ पे हम डबल ब्रैकेट्स लगा देंगे, then I think it will be working. Yes, तो आप उसको निकालने के बाद ये वाली दो ब्रैकेट्स को यूज़ करें तो टू डायमेंशन डेटा हो जाएगा। पहले वन डायमेंशन सीरीज थी, क्योंकि हमने अब एम ई नंबर्स डाल दिए तो ये टू डायमेंशन हो गया। तो ये हमारे पास अनस्केल्ड डेटा और स्केल डेटा आ गया, ठीक है। इसी तरीके से हम स्टैंडर्ड स्केलर को भी यूज़ करते हैं, सेम वही काम है। अगर आप गौर करें तो मैं बेसिकली पहले इनको यहाँ से उठाता हूँ, यहाँ पे मैं इसको लिखता हूँ टू डॉट स्टैंडर्ड स्केलर और जी स्कोर नॉर्मलाइजेशन, ये टू डॉट आ गया। मैंने यहाँ पे इसको डाला, ये मेरे पास मिन मैक्स स्केलर की बजाय इसके पीछे मैंने स्टैंडर्ड स्केलर लिख देना सिंपली, बाकी सारा काम वही है। ये मिन मैक्स स्केलर था, ये मैंने स्टैंडर्ड स्केलर लिख दिया, ठीक है। अब सेम वही चीज़ मैंने लगाई। अब यहाँ पे ये जो हमारे पास स्केलिंग थी मैं यहाँ पे इसको लिखता हूँ और हमने यहाँ पे लिखना है स्टैंडर्ड स्केलर। सेम वही चीज़ है, मिन मैक्स स्केलर की बजाय हमारे पास स्टैंडर्ड स्केलर आ जाएगा जो हमने ऊपर इंपोर्ट किया। And then here you go, check करें ये वैल्यूज़ आपके पास माइनस वन पॉइंट फोर से प्लस वन पॉइंट फोर तक है, यानी कि सारा डेटा माइनस में भी है प्लस में भी है। So this is called your min max, uh, sorry standard scaler. अब जो हमारे पास तीसरा है डेटा वो होता है रोबस्ट स्केलर, तो हम उसको भी लगा लेते हैं यहाँ पे नंबर थ्री डॉट रोबस्ट स्केलर, और वो क्या होता है वो भी मैंने आपको बताया हुआ है। तो सिंपली मैं क्या करता हूँ, मैं पूरे का पूरा कोड जो है यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि एक ही लाइन ऑफ कोड के अंदर भी आप काम, एक ही कोड चंक के अंदर भी काम कर सकते हैं। यानी कि ये वैल्यूज़ हैं वर्सेस स्केल्ड वैल्यूज़ हैं, यानी कि ये एम आई नंबर्स और नीचे वाले M I numbers scaled. Copy, let me see यहाँ पे क्या मसला है। D F M I numbers scaled preserve from index, there is something going wrong, let me see क्या मसला है। Value scaled value, oh I see, I now I can see जो मसला था मैं इसको रीडू करता हूँ और आपको बताता हूँ। कंट्रोल वाई करके मैं रीडू करता हूँ। जो मसला है ना वो ये है कि मैंने यहाँ पे अभी भी वैल्यूज़ लिखा हुआ है, सॉरी ये अभी भी वैल्यूज़ है, तो इसको ये वाला होना चाहिए कॉलम का नाम। कॉपी यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, here you go. तो ये आप चेक करें, ये हमारे पास इंटर क्वार्टाइल रेंज की बेस पे हुआ है, यानी कि यहाँ पे हमारी वैल्यूज़ बिल्कुल छोटी नहीं होगी, माइनस वन पॉइंट फोर से वन पॉइंट फोर नहीं होगी। यहाँ पे हमारे पास जो लोएस्ट वैल्यू है वो पॉइंट जीरो सिक्स सिक्स है और जो मैक्सिमम है वो हमारे पास थर्टी टू है। सो वी कैन अंडरस्टैंड कि यहाँ पे जो हमारे पास मैक्सिमम वैल्यू है वो still can go little bit bigger, लेकिन वो जो ओरिजिनल वैल्यू थी उससे छोटी ही होगी। सो ये हमारे पास हो गया, अ, रोबस्ट स्केलिंग। और इसी तरीके से अगर हम चौथा मेथड देखें जो मैंने आपको फोर्थ बताया था, four number is logarithmic scaling या नॉर्मलाइजेशन। मैं इसको रन करता हूँ और यहाँ पे देखते हैं हम लॉगरिथमिक स्केलिंग कैसे होता है। मैं सिंपली क्या करूँगा, यहाँ पे कोई भी एक चीज़ बनाऊंगा, से फॉर एग्जांपल हमारे पास है, अ, import, import numpy as N P, ये ज़रूरी है हमारे पास, और import pandas as P D। तो हम कोई भी रैंडम डेटा बनाते हैं, रैंडम डेटा कुछ भी बना लेते हैं, रैंडम डेटा विद आउटलायर्स हम कुछ भी बना सकते हैं यहाँ पे। तो ये हमारे पास एम ही नंबर्स आ गए, दस, बीस, तीस, चार, हज़ार और पाँच सौ। तो मैं इसको बढ़ा देता हूँ, दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार, एक लाख, पचास हज़ार, ठीक है। ये मैंने कर दिए एम आई नंबर्स जो हैं। अब हमने क्या करना है, हमने इनको डेटा फ्रेम में डाल देना है और फिर हमने क्या करना है, इनका लॉग लेना है, ठीक है, लॉग ट्रांसफॉर्म करना है। और लॉग ट्रांसफॉर्म के लिए हम नमपाई को यूज़ करते हैं लाइक दिस। ये वाला हमारा नया कॉलम हो गया इसमें डालने का, जो पांडास का हमारा कॉलम था, और हमने पूरे डेटा का एन पी डॉट लॉग ले लिया। एन पी डॉट लॉग लेंगे तो हमारे पास ये वाली चीज़ आ जाएगी, तो इसको बोलते हैं लॉग। अगर मैं इसका N P dot log ten लूँ तो क्या होगा वो भी आपको दिखा देता हूँ। तो ये मेरे पास दूसरा कॉलम हो जाएगा N P dot log ten. तो ये नमपाई के थ्रू होता है लॉग, तो हम इसको लेते हैं और एंड पे हम डी एफ को हेड कर लेते हैं, डी एफ, हाँ सच एक और N P dot log two भी होता है, वो भी ले सकते हैं हम, ये होता जाएगा, but I will show you कि किस तरीके से काम करता है। तो पहले हम लॉग लेते हैं, फिर लॉग टू लेते हैं और फिर लॉग टेन लेते हैं, and let's see the data set. ये हमारे पास डेटा होगा। जो हमारे पास ओरिजिनल नंबर थे वो ये थे, ये हो गए हमारे पास लॉग वाले नंबर 9.2, 10 तक और 11 और ये समथिंग, यानी कि वो इतने छोटे हो गए। फिर हमारे पास लॉग टू वाले आ गए, which you can see a little bit bigger. और अगर मैं इसका लॉग टेन लेता हूँ, that is around four, four point three, four point four, five and four point six. तो ये कुछ इस तरीके से हमारे पास डिफरेंट चीज़ें आती हैं। मैथमेटिक्स का जब लेक्चर आएगा तो मैं आपको बताऊंगा लॉग, लॉग टू और लॉग टेन में क्या फ़र्क है, but for now it's your assignment to see कि हमारे पास डेटा स्केलिंग या नॉर्मलाइजेशन कैसे होती है, और मैंने चार तरीके आपको बता दिए। एंड यहीं पे, अ, ये वाला जो लेक्चर है नॉर्मलाइजेशन और स्केलिंग कैसे फिनिश करते हैं, क्यों ज़रूरी है, मैंने ये भी आपको बता दिया। और हमारा एक और तरीकाकार होता है जो हम ट्रांसफॉर्म करते हैं डेटा को, इससे आउटलायर्स जो हैं वो हमारे डेटा में शुमार हो जाते हैं, यानी कि एक्सट्रीम वैल्यूज़ जो हैं वो भी डेटा में आ जाती हैं, और वी कैन एक्चुअली आइडेंटिफाई कि सच में कोई आउटलायर है या नहीं। जब छोटे स्केल पे आते हैं तो हम आउटलायर्स को डिफाइन कर पाते हैं। मिसाल के तौर पे मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल यहीं पे दिखाता हूँ। अगर आप गौर करें तो हमारे पास यहाँ पे जो डेटा है सारे के सारे ठीक हैं क्योंकि ये एक लाख है, लेकिन अगर जैसे ही मैं इसको दस लाख करता हूँ, से फॉर एग्जांपल, बल्कि इसको टेन मिलियन कर दिया मैंने, एक करोड़, लेट्स सी, मैं इसको दोबारा से रन करता हूँ, and now you can see कि हमारे पास सारे four point four point four point में ये अकेला ही सेवन घूम रहा है। So now we can see कि ये अकेला आउटलायर है, यहाँ पे तेईस हो गई इसकी वैल्यू, यहाँ पे सोलह हो गई। So now we can identify कि ये बहुत बड़ी वैल्यू है। सो इसको जैसे हम छोटा करेंगे you can see a change in the values down there, तो ये छः पे आ गई। So now we can create a box plot and then see कि हमारे पास किस तरीके से जो है वो डेटा चलता है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे S N S dot box plot अगर मैंने यहाँ पे बनाऊँ, import seaborn as S N S, और यहाँ पे S N S dot box plot, और मैं यहाँ पे डी एफ कॉमा एक्स के ऊपर अगर मैं से फॉर एग्जांपल एम आई नंबर्स रखता हूँ तो ये हमारे पास एक बॉक्स प्लॉट आ जाएगा समथिंग लाइक this. और अगर आप चेक करेंगे एक आउटलायर हमारे पास पड़ा हुआ है, ठीक है। और मैं एम आई नंबर्स अंडरस्कोर लॉग करता हूँ तो ये चेक करें ये आउटलायर अभी भी आउटलायर है लेकिन ये पीछे को नहीं आ रहा। और अगर मैं इसको लॉग टू करता हूँ, नाउ यू कैन सी कि ये अभी भी वहीं पे पड़ा हुआ है and I can still see कि ये आउटलायर है। अगर मैं इसको लॉग टेन करता हूँ, you see that is still there. So इसका मतलब है कि हमारे डेटा का यूनिट छोटा हो रहा है लेकिन फ़र्क नहीं छोटा हो रहा। So still we can see कि लॉग यानी कि छोटे स्केल में आने के बाद जो ओरिजिनल आउटलायर है वो आउटलायर ही रहेगा। फॉर एग्जांपल अगर मैं सिंपल ओरिजिनल नंबर का इसमें बॉक्स प्लॉट बनाऊं तो ये बहुत दूर था, लेकिन जैसे मैंने इसका लॉग लिया या नॉर्मलाइज किया ये थोड़ा सा पास आ गया, but still this is an outlier. So we need to identify the outliers using this, uh, logarithmic ratios. लेकिन on the other side scaling पहले नहीं करने बैठ जाना, पहले आउटलायर्स निकालने और वो कैसे निकालने लॉगरिथमिक रेशियो के थ्रू। अदरवाइज अगर आप इसको स्टैंडर्ड स्केलर करते यो माइनस वन से माइनस थ्री में चले जाना था, and then you can see the big difference there. So there are many things जो अभी भी इंशाल्लाह हमें सीखनी है, and then I can train you in that one इंशाल्लाह वेरी सून। लेकिन यहाँ पे हमारा जो लेक्चर है अबाउट feature scaling वो ख़त्म होता है। feature scaling के कुछ फ़ायदे बता दूँ। सबसे पहला, जो बड़े डेटा सेट्स होते हैं यानी कि जिनके नंबर ज़्यादा होते हैं, ten raise to power fifteen sixteen, उनको छोटे स्केल पे ले आता है। फिर हम उसको छोटे स्केल पे रखते हुए बाकियों के साथ कंपेयर कर सकते हैं। We can identify outliers, we can have an idea about the scales. और अक्सर औकात जब आपका डेटा बिलियंस मिलियंस में होता है तब वो आपकी प्रोसेसिंग पावर बहुत ज़्यादा लेता है। जैसे आप उसको स्केल कर लेते हैं, डाउन कर लेते हैं, वो Machine Learning के अंदर जल्दी प्रोसेस होना स्टार्ट हो जाता है। जस्ट फॉर एग्जाम्पल, अगर एक Machine Learning का एल्गोरिथम हर डेटा पॉइंट को वन मिलियन डेटा पॉइंट्स में देख रहा है, यानी one zero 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 छः दफ़ा ज़ीरो, इंस्टेड ऑफ दैट अगर वही डेटा सेट वन पॉइंट फोर टू में आ रहा है, so there is a big difference, यानी कि छः डिजिट का डिफरेंस है। So you can have an idea कि छः digit versus one decimal point का digit, it makes a lot of difference for computation. तो डेटा को नॉर्मलाइज करने का फ़ायदा ये होता है कि आपकी कंप्यूटेशन जो है वो फास्ट हो जाती है, एल्गोरिथम्स आपके जल्दी ट्रेन हो जाते हैं, but the, the, the system retains the differences among the data, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जो डिफरेंस होते हैं ना अमंग वेरिएबल्स में वो वैसे के वैसे रहते हैं। फीचर्स का लफ्ज़ इस वजह से यूज़ होता है क्योंकि वो हमारे डिपेंड, uh, इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स होते हैं। And then we will see in future कि ये किस तरीके से काम करता है। यहाँ पे जो हमारा लेक्चर है उसे मैं रोकता हूँ और यहाँ से मैं अपनी जो रिकॉर्डिंग है उसे भी रोकता हूँ। आई वुड हाईली रिकमेंड कि अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, और आपको feature scaling के बारे में क्या पता चला है वो भी आप बता दें। Thank you.